अस्सलामुअलैकुम। बहुत ही फेमस cake जिसको हम पानी के अंदर बेक करते हैं, मतलब नीचे पानी होता है और ऊपर हम इसके बैटर डालते हैं। क्या आपने कभी देखा है कि इस तरह से cake बेक हो सकता है? तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत अमेजिंग रेसिपी है, बहुत अच्छा बेक होता है, बहुत ज़बरदस्त इसकी जो सॉस है ना वो साथ ही बेक होती है, बहुत मज़े की लग रही होती है। आप जब cake को कट करते हैं तो यही सॉस आपने ऊपर ड्रिज़ल करके डाल कर जो है ना फिर सर्व करना होता है। बहुत अमेजिंग रेसिपी है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखिए कितना मज़ेदार लग रहा है। तो ये मैंने स्ट्रॉबेरी cake बनाया है। इसी तरह आप लोग पाइनएप्पल cake, एप्पल cake, आप लोग कुछ भी फ्लेवर इसमें बना सकते हैं। स्पॉन्ज आप देखिए माशाल्लाह से जालीदार बना है, एक अंडे के साथ हमने बनाया है। और क्या ये पानी के अंदर बेक हो सकता है? तो जी हाँ, आज की रेसिपी बड़े मज़ेदार होने वाली है। बहुत आसान रेसिपी है, आप लोग इसको अवन में भी बना सकते हैं, बिना अवन के भी बना सकते हैं। और ये मेरा ऑर्डर वर्क था तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर की जाए जो कि बहुत अमेजिंग, बहुत डिफरेंट रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस अमेजिंग सी रेसिपी को। मैं हूँ रुकैया, आप देख रहे हैं pyari ruqayakakitchen। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम इसकी सॉस रेडी करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर पौना कप या एक कप जितना आप शुगर ले लो, कभी मैं पौना कप भी ले लेती हूँ, कभी एक कप भी ले लेती हूँ, ठीक है। शुगर ऐड कर दिया है। उसके बाद हम इसको अच्छे से कैरमल होने के लिए छोड़ देंगे। कैरमलाइज़ करना है आपने इसको, ये स्टेप बहुत ज़रूरी है और ये बहुत मेन स्टेप है इसका। तो उसके अंदर जब ये अच्छे तरीके से हल्की सी मेल्ट होने लगेगी, फ्लेम आपने देख ली, बहुत कम फ्लेम के ऊपर हमने इसको करना है। ज़्यादा तेज़ फ्लेम पे करेंगे ना तो क्या होगा, ये जल जाएगी। जब ये जल जाएगी तो कड़वाहट दे देगी, तो ख़राब हो जाती है, फिर वो खाई भी नहीं जा रही होती है। सो इस बात का आपने ख्याल रखना है, कम फ्लेम के ऊपर आपने इसको अच्छे तरीके से मेल्ट करना है। उसके बाद हमने क्या करना है, इस पर हम डाल देंगे हाफ़ कप में से टू टेबल स्पून निकाल दें और तकरीबन एक गरम खौलता हुआ गर्म पानी था, थोड़ी देर के लिए पड़ा हुआ था, वो हमने पानी ऐड करना है और अच्छे से चम्मच फ़ौरन चलाते रहना है ताकि ये एकदम से बाइंड ना हो, आराम से सॉस जो है ना वो मेल्ट हो जाए सारी। सो यहाँ पर जो है ना मैंने ऐड कर लिया और इसके बाद अच्छे से मिक्स करते जा रही हूँ, करते जा रही हूँ और ये सॉस हमारा जो है ना कैरमल सॉस बिल्कुल रेडी हो चुका है। सो उसके बाद मैंने सिक्स इंच का मोल लिया है, उसे सिर्फ मैंने ग्रीस किया है ऑयल से और उसके बाद कोई बटर पेपर वगैरह नहीं लगाया। अब इस कैरमल सॉस को मैंने ऐड कर दिया इस पैन के अंदर, ठीक है। और इसके बाद हमने क्या करना है, हमने यहाँ पर ले लिया है सॉस जो कि है हमारे पास स्ट्रॉबेरी सॉस। मैंने बनाना बताया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके बना सकते हैं इसको। छः महीने तक ख़राब नहीं होता है। तो इस तरह मैं काफ़ी सारा बना के रख लेती हूँ। आप लोग इसको मिल्क में ऐड कर सकते हैं, आप इसको जूस बना सकते हैं, बहुत सारी Recipes में इसको ट्राई कर सकते हैं। सो यहाँ पर मैं तकरीबन जो है ना इसके अंदर यही जो खाने वाले चम्मच होते हैं ना, यही आप लोग कम और ज़्यादा कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर फाइव टेबल स्पून तक ऐड कर रही हूँ, आप चाहो तो थ्री टेबल स्पून तक या फोर टेबल स्पून तक भी ऐड कर सकते हैं। सो इसके अलावा अगर आपको ये फ्लेवर नहीं चाहिए तो फिर आप क्या करेंगे, आप जैम जितनी भी जैम की आ, मिलती है ना, फ्लेवर्स मिलते हैं, आप कोई सा भी फ्लेवर ऐड कर सकती हैं। उसको हल्का सा आपने पानी के साथ मैश कर लेना, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना। फिर आप वो टू से थ्री टेबल स्पून इसके अंदर ऐड कर सकती हैं। ज़्यादा लिक्विड ही आपको नहीं बनाना होगा, ठीक है। तो आप एप्पल बना लें, मिक्स फ्रूट बना लें, पाइनएप्पल बना लें, ठीक है, कोई सा भी फ्लेवर आप लोग बना सकते हैं और कलर भी ऐड कर सकते हैं। सो, यहाँ पर उसके बाद मैंने एक बाउल ले लिया। अच्छा, उसको मैंने फ्रिज में सेट होने के लिए रखा है, फ्रीज़र में नहीं, फ्रिज में। एक लार्ज अंडा ले लिया, उसके साथ हमने few drops lemon essence add कर दिए। अगर लेमन एसेंस नहीं है तो आप ज़रूर से वनीला एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने पौना कप ले लिया है शुगर, दानेदार चीनी लेकर उसे पीस लिया था, वो मैंने ऐड कर दी है। और इसके बाद हम इसे बीट कर लेंगे। बीट इतना करना है कि ये फ्लफ़ी हो जाएगा, लाइट वेट हो जाएगा, ठीक है। और हमने इसको बहुत अच्छे से इसको बीट कर लेना है। बहुत आसान रेसिपी है, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ, लेकिन बहुत मज़े की रेसिपी है। सो यहाँ पर Butter ले सकते हैं या आप शॉर्टनिंग ले सकते हैं टू टेबल स्पून, ठीक है। टू से two and half table spoon तक आप लोग ले सकते हैं Butter या शॉर्टनिंग, दोनों में से जो भी आपको अवेलेबल हो आप लोग ऐड कर सकते हैं। बस इसमें ऑयल का ऐड नहीं करना, आप लोग शॉर्टनिंग या फिर घी उसका ऐड कर सकते हैं Butter का, ठीक है। सो अब मैं क्या करूँगी, इसे मज़ीद जो है ना चंद सेकंड के लिए दोबारा से बीट करूँगी कि हमने जो भी Butter या शॉर्टनिंग आपने ऐड की है ना वो अच्छे तरीके से मिक्सअप हो जाए, ठीक है। तो बस ज़्यादा बीट नहीं करना, बस थोड़ा सा चंद सेकंड के लिए हमने मिक्स करना है। और उसके बाद हमने यहाँ पर ले लेना है मैदा। सो यहाँ पर जो मैदा लिया है वो मैंने लिया है वन एंड हाफ़ कप। तो वन कप मैं अभी ऐड कर दिया, इसके साथ वन टीस्पून बेकिंग पाउडर था और हाफ़ कप मैदा साइड पे पड़ा हुआ है, उसके साथ हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर होगा। मतलब वन एंड हाफ़ कप मैदा है तो one and half teaspoon baking powder भी है, ठीक है। मैंने अभी ऐड किया और इसको मैं जल्दी से बस स्पीड जो है बिल्कुल स्लो कर दिया बीटर की और जस्ट मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। अच्छा, इसमें इसमें कोई नहीं होता कि ख़राब हो जाएगा cake और ये हो जाएगा वो, ऐसा कोई सीन नहीं है। जस्ट आपने बीटर से बीट कर लिया और अच्छे तरीके से साइड्स पे जितना लगा हुआ था वो सब आपने एक जगह कर लिया, ठीक है। उसके बाद हमने जो हाफ़ कप मैदा रह गया था वो लिया और साथ में हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर लिया। दोनों को हमने अच्छे तरीके से दोबारा से छान लेना है और अच्छे तरीके से हमने इसके अंदर मिक्स कर लेना है। अच्छा, आप लोग बिल्कुल से अगर बीटर नहीं चलाना चाहते तो आप हैंड विक्स से भी अच्छे से मिक्स कर सकते हो। सिर्फ इतना मिक्स करना है कि वो अच्छी तरह सब चीज़ें मिक्स हो जाएँ, बस ओवर मिक्स ना हो। तो मैंने चंद सेकंड के लिए इसको मिक्स किया और इसका जो बैटर की कंसिस्टेंसी होगी ना वो इस तरह की थिक ही होगी, बहुत ज़्यादा लाइट कंसिस्टेंसी नहीं होगी, ठीक है। थोड़ा सा हैवी हैवी सा लगेगा। उसके बाद थोड़ी देर के लिए मैंने इसे फ्रिज में रखा था जब तक ये सारा बैटर मैं रेडी कर रही थी, और फिर मैंने इसके ऊपर सारा पोर कर दिया, ठीक है। अंडे वाला बैटर सारा पोर कर दिया हमारी कैरमल सॉस के ऊपर। अब मैंने साइड से लेवल कर लूँगी इसको अच्छे से। 180 पे आपने इसे बेक करना है, सिर्फ लोअर रॉड ऑन रखेंगे और इसको तकरीबन 40 से 45 मिनट तक इसको बेक कर लेंगे। पतीले में करेंगे तो पहले पतीले को प्री हीट करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। उसके बाद आपने दम वाली आंच से थोड़ी सी ज़्यादा आंच पर इसको 40 से 45 मिनट के लिए आप इसको बेक कर लेंगे। तो माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बन चुका है। और इसका जो स्ट्रॉबेरी सॉस था ना, कैरमल सॉस, वो साथ ही इसके बेक हुआ है, इसलिए ये बहुत अच्छा लगता है। साइड से नाइफ़ से रिमूव करेंगे और इसे ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना, बस थोड़ा सा ठंडा हो जाए आपने फ़ौरन से इसको अनमोल्ड कर लेना ताकि वो अंदर स्टिक ना हो जाए। तो यहाँ पे हल्का सा आप इसको झटकेंगे ना तो ये इजीली जो है ना वो बिल्कुल बाहर आ जाएगा, बिल्कुल टूटेगा नहीं, ख़राब नहीं होगा। सो।
यहाँ पर सॉस भी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप देखिए कितनी ज़बरदस्त रेडी हुई है। और स्पॉन्ज तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं कटिंग करके आपको दिखाती हूँ, बहुत मज़े का लगता है। और इस तरह से जब मैं बनाती हूँ ना एक साथ तो इसका टेस्ट अच्छा खासा डिफरेंट होता है। सो मेरे कस्टमर्स को तो बहुत पसंद आता है, आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छा अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं दिखाती हूँ इसको आपने शिफ्ट कैसे करना है। ये देखिए, आपने स्पॉन्ज उठाया, किसी भी दो पैलेट नाइफ़ वगैरह से उठा के आप लोग इस तरह से रख दें। अब ये जो सॉस बचा है ना, इसको आपने बाद में कटिंग करने के बाद इसके ऊपर सर्व डालकर सर्व करना होता है। जैसे कि हम थ्री मिल्क cake को सर्व करते हैं ना ऊपर से, तो हम लोगों ने इसकी सॉस को ऊपर डालना होता है। सो यहाँ पर देखिए माशाल्लाह से कलर कितना खूबसूरत आया और बहुत अच्छा सा बेक हुआ है। अभी मैं इसे कट करके भी आपको दिखा रही हूँ। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल परफेक्टली बेक, जालीदार, सुपर सॉफ्ट बना है, सुपर हाइटेड बना है, आप लोग देख सकते हैं। और जो कैरमल था वो ऊपर अच्छे तरीके से स्टिक हो चुका हुआ है, जो कि जब भी बाइट लेंगे तो उसके साथ वो बहुत ही मज़ा, बहुत ही मज़ेदार लगेगा। सो I hope आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। आपने जब इसको बेक कर लेना है और जब सर्व करना है तो आपने इसे क्या करना है कि थोड़ा सा ठंडा करेंगे जस्ट पाँच मिनट के लिए। उसके बाद आपने इसको कि जिस चीज़ में भी आप लोग, अगर आपका ऑर्डर रखा है, जिस चीज़ में भी आप दे रहे हैं, किसी प्लेट वगैरह में जिसमें भी दे रहे हैं या सर्व कर रहे हैं, तो आपने थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा होने देना है ताकि जितना भी सॉस और ग्लेज़ ऊपर आया हुआ है ना, कैरमल, वो हल्का सा स्टिक हो जाए ताकि बाद में प्रॉब्लम ना करे। सो मैं इन्हीं बॉक्स के अंदर दे रही थी, साथ में उनको वन वन बाइट भी दे रही थी एक्स्ट्रा, ठीक है, क्योंकि एक्स्ट्रा दें वो गिफ्ट के तौर पे बड़ा अच्छा लग रहा होता है। सो मैंने जो है ना इस तरह से कटिंग किया और इस तरह से दे दिया। तो ये टू हंड्रेड में जो है ना वो वन पीस गया था, जो कि बहुत रीज़नेबल प्राइस में उनको मिला था, क्योंकि ये ऑर्डर डेली बेसिस पे देते रहते हैं, टीचर्स हैं। तो I hope आज की रेसिपी आप लोगों को बहुत पसंद आई है, आप लोग बनाइएगा। और जब इसे सर्व करने लगते हैं तब जो हमने सॉस रखा हुआ था ना, वो आपने इसके ऊपर ड्रिज़ल करना है, ठीक है। और इसके बाद आपने इसको पैक कर देना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से सबको बहुत पसंद आता है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।